हलो गाईज आपके अपनी चैनल श्रेमा के स्टोकर में आपका श्रागत है सो गाईज अप्टेलिगा आप चैनल को जाइन कर सकते हैं इसका लिंगी स्वीडियो के डिस्केप्शन में आपको जाइन करके जो भी आपकी क्वेरी है और डेक्ट ली मुझे पूछ चकते हैं सो स्वीडियो बात करेंगे TCS Limited जो के टाटा Consultancy Services के नाम से भी जाना जाता है काफी जबर्दस सिच्वेशन में है एक नई दो नई तीन बड़ी बड़ी न्यूज यहाँ पर अनौन्स हुई है जो गाइस काफी जबर्दस सिच्वेशन है और गाइस चैनल को सब्सक्राइब करना मत बुलें तो यह एक लेटेस्ट अपडेटी न्यूज मिस कर जाएंगे तो आज के हाई की बात करें 388.70 पैसे इसका आज का लो है अगर बाउनवीक हाई की बात करें तो करीब-करीब आज पास अभी मार्केट में फ्लिक्टेट हो रहा है तो 387.60 पैसे इसका बाउनवीक हाई है अगर मैक्सिमम की बात करें तो जो इसका बाउनवीक हाई है वहीं इसका मैक्सिमम है कंडिशन काफी बहतरीन है अगर बात करें इसके एनलीसिस की तो काफी सारी चिज़ें यह वह 38,000 quantity volume trade हुआ है अगर बात करें इसके आज की तो यहाँ पर एक green candle अभी भी नज़र आ रहा है इसके अलाव अगर बात करें इसके अलाव जो इसका financial की बात करें तो financial condition भी काफी बहतरीन है अगर इसके revenue की बात करें तो revenue में एक बड़ा jump देखने को मिल रहा है अनिक पार share की बात करें तो आनिक पार share में भी करीब करीब same situation है जो की net profit की है इसके लाव अगर बात करें share holding की तो यहाँ पर जो की promoter holding बिल्कुल इवन यहाँ पर changes भी हुआ है प्लस भी हुआ है काफी इवन बैतरीन condition है अगर बात करें promoter holding की तो यह आपर आप देख सकते हैं बातर point zero five से बातर point one nine percent it means की holding increase हुई है और pledge की बात करें तो pledge करीब-करीब zero होने के अभी कगार पे है point four seven percent ही pledge बचा है अभी अगर बात करें foreign investors की तो 15.43 परशेंट यहाँ foreign investors की holding है domestic की बात करें 8.01 percent domestic investors की holding है public की बात करें 4.38 percent यह पर public holding है यहाँ पर बात करें foreign investors की तो holding में थोड़ा सा यहाँ पर downfall आया है foreign investors में domestic की बात करें तो domestic investors में जो की यहाँ पर plus देखने को मिला है अगर बात करें public की तो public holding में जो की यहाँ पर plus देखने को मिला है बट यहाँ पर of course जो की मैं हर पार बोलता हूँ कि public holding जितनी कम होगी हम जैसे लोगों की holding जितनी कम होगी काफी chances है share price के ऊपर जाने के तो गाइस यहाँ पर जो कि अलोड़ी public holding 4%, 4.5% के आज़ पास यहाँ बने जला रही है तो इतना बड़ा threat नहीं है इसमें तो काफी chances हैं ऊपर जाने के others की बात करें तो others के entry यहाँ पर अभी मोजूद नहीं है इसके अगर बात करें mutual fund की तो holding increase हुई है foreign investors की बात करें तो holding यहाँ पर जो कि decrease हुई है अगर बात करें total number of share तो guys of course जो कि इसकी face value एक रुपे है और total number of share जो की काफी मात्रा में है 379 करोड, 370 करोड के आज़ पास इसमें total number of share है जिसमें से more than 266 करोड जो की total जो की promoter के पास है 102 करोड जो की public के पास है जिसमें public भी include है foreign investors भी, domestic भी सब कुछ इसमें include है अगर बात करें इसकी news की तो guys सबसे पहले जो की of course एक जो की काफी सारी news जो की market में flash हो रही है एक यह Tata consultancy services market valuation process रुपीज 13.5 lakh रोड हो guys यह जो की 25 अगस्त को यह news आई थी इसके लावा अगर बात करें TCS की तो TCS market cap process 13 जो की of course यह news वही news है जो की एक महीने में 15% जो की jump यह stock ने तो आप अंदाजा लगा सकते है guys तीन जार रुपे का जो share price है अगर 15% उपर जाता है इसकी कितना यहाँ पर boom देखने को मिलेगा इसके लावा news की बात करें तो of course काफी सारी news जो की market पर flash होगी है सबसे पहले जो की BSNL likely to offer 4G tender to Tata consultancy services तो guys यहाँ पर BSNL का tender है वो TCS को मिलने के काफी chances है क्योंकि यहाँ पर TCS already agree हो चुका है and guys of course जो की software services जो software से related सारी चीज़ें है वो TCS provide करेगा and TASUS network of course जो की जो network equipment है वो सारे TASUS provide करेगा and इसके लावा जो networking की बात करें तो guys of course जो की Tata tele services जो इसमें already involved है तो Tata group यह पूरा यह 4G का जो tender है यह पूरा settle करेगा and यह news है यह हर जगा flash है TCS all set to deploy and run BSNL 4G network across India no other IT firm is ready so guys यहाँ पर काफी जबरदस्त news यहाँ पर आ रही है and अगर बात करें इसके अलावा यह news आई है जो की London से आई है so guys transport for London so guys यहाँ पर 10 साल का जो की contract sign किया deal sign किया TCS ने transport for London के लिए so guys काफी जबरदस्त यहाँ पर announcement की गई है TCS दवारा जिसकी वजह से of course एक अच्छा jump यहाँ पर देखने को हम मिल रहा है and इसके लावा एक news ओर भी आई है जो की of course यह तो 10 साल का जो की even over the course of the 10-year contract which has the opportunity for a five-year extension TCS will digitally transform taxi and private hire licensing and administration as well as implement continuous improvements and innovation as statements right so guys काफी जबरदस्त यहाँ पर जो की announcement की गई है TCS त्वारा जिसकी वजह से of course आज भी इसमें अच्छा खासा jump देखने हो ला even after जो की condition काफी खराब थी कभी upside कभी downside sensex में काफी जो हालत थी और काफी fluctuated हालत थी यहाँ पर नजरा रहे थी अगर बात में एक न्यूज और तो यह न्यूज है TCS share price trade in the green on partnership with the South America airline Avienka तो guys यहाँ पर एक और यहाँ पर partnership की गई है deal sign हो रही है partnership की जा रही है एक मींज की काफी जबर्दस situation में है TCS, TCS will modernize Avienka's IT infrastructure and build a new future ready cloud based digital code on Microsoft Azure the company shared in an exchange filing तो guys यहाँ पर तीन तीन बड़ी न्यूज आ रहे है TCS की तरफ से तो काफी दमाके दर यहाँ पर काफी chances है कि कुछ time के बाद आपको 5000 रुपे के आसपास भी मिले क्योंकि condition काफी पहतरीन होती हुई नजरा रहे है TCS की So guys thanks a lot for watching the video so please take care, please like, comment, subscribe, thank you, take care